नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नया फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं Vodafone Idea कंपनी यानी Vi कंपनी के बारे में बातचीत करने जा रहा हूं। अगर आप एक Vodafone Idea के ग्राहक है तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि Vodafone Idea कंपनी के ऊपर गवर्नमेंट का काफी कड़ी नजरदारी जो है यहाँ पर बैठाया गया है। आज से छह महीने पहले गवर्नमेंट Vi कंपनी के 33.44% का स्टेक को लिया था और ये स्टेक लेने के पीछे मेन जो कारण था, Vi कंपनी का जो financial stress अभी चल रहा है उससे Vi कंपनी को जितना जल्दी हो सके बाहर निकाला जाए। तो गवर्नमेंट 33.44% के स्टेक के बदले में 16,000 करोड़ रुपए का जो कर्जा है उसे मेनली माफ कर दिया। लेकिन अभी के टाइम के अंदर इंडिविजुअल स्टेक होल्डर गवर्नमेंट सबसे ज़्यादा है, लेकिन Vodafone Idea कंपनी की तरफ से कोई भी फंड का इंतजाम नहीं किया जा रहा है। तो इसके बारे में क्या कुछ अपडेट हमारे पास आया है पूरा डिटेल्स इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। दोस्तों पर्टिकुलरली अगर मैं Vodafone Idea कंपनी यानी Vi कंपनी की बात करता हूं तो फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रगलिंग कंपनी है। आज के डेट तक ऑलमोस्ट दो लाख अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपए का कर्जा है Vi कंपनी के ऊपर, जो अमाउंट जो है काफ़ी ज़्यादा है। हालांकि गवर्नमेंट की तरफ से चार साल का मॉरिटोरियम Vi कंपनी को मिला है, लेकिन उसके बावजूद Vodafone Idea कंपनी किसी भी तरीके से ना फंड राइज कर पा रहा है, ना 5G services को लॉन्च कर पा रहा है, ना अपने 4G को एक्सपांड ठीक तरीके से कर पा रहा है, क्योंकि Vodafone Idea कंपनी के ऊपर कोई भी इन्वेस्टर्स भरोसा नहीं दिखा रहा है, किसी भी टाइप ऑफ भरोसा Vodafone Idea कंपनी के ऊपर नहीं दिखा रहा है कोई भी कंपनी या कोई भी इन्वेस्टर्स। हालांकि आज से छह महीने पहले जब गवर्नमेंट Vodafone Idea कंपनी के स्टेक को लिया था, तब Vi कंपनी के जो मैनेजिंग डायरेक्टर है कुमार मंगलम बिरला, उनकी तरफ से गवर्नमेंट को ये प्रॉमिस किया गया था कि हम फंड राइज करेंगे, डिफरेंट जगह से हम इन्वेस्टमेंट लाएंगे Vi कंपनी के लिए। लेकिन छः महीना होने के बावजूद Vodafone Idea कंपनी किसी भी तरीके से फंड राइज नहीं कर पा रहा है। उसी के साथ साथ पिछले साल Vi कंपनी गवर्नमेंट की तरफ से 5G spectrum का जो ऑक्शन हुआ था उसके अंदर पार्टिसिपेट किया था और ऑलमोस्ट अठारह हज़ार करोड़ रुपए का 5G spectrum को लिया था। और तब गवर्नमेंट की तरफ से एक टर्म्स एंड कंडीशन को रखा गया था कि जो भी कंपनी 5G spectrum ले रहा है आने वाले एक साल के अंदर उन्हें अपने 5G services को डिप्लॉय करना होगा, मतलब जो स्पेक्ट्रम उसे डिप्लॉय करना होगा, जिसका लास्ट डेट था ये 16 अगस्त 2023। लेकिन Vi कंपनी की तरफ से गवर्नमेंट को ये रिक्वेस्ट किया गया है कि हम अभी के टाइम के अंदर वैसा कैपेबल नहीं है कि इमीडिएट बेसिस पर 5G services को लॉन्च करें और हमें 5G service launch करने में और थोड़ा टाइम चाहिए। तो यहाँ पर भी गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो गया कि भाई एक कंपनी 5G spectrum purchase किया है, वो स्पेक्ट्रम किसी भी काम में वो नहीं ले रहा है। तो वैसे एक टाइम के अंदर Vodafone Idea कंपनी का फाइनेंशियल कंडीशन और भी ज़्यादा खराब होते नजर आ रहे हैं और गवर्नमेंट अपने इतने ऑलमोस्ट सोलह हज़ार करोड़ रुपए कम बिल्कुल भी नहीं होता है और इतने सारे पैसे Vodafone Idea के माफ़ किया है, माफ़ मतलब इक्विटी को लिया है, इसका मतलब गवर्नमेंट का भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है, क्योंकि वो जो पैसा है वो आम पब्लिक का पैसा है और मेनली गवर्नमेंट उससे प्रॉफिट कमाना चाहते हैं। लेकिन कंपनी का अगर फाइनेंशियल कंडीशन कुछ ऐसा रहा तो डेफिनेटली बाद में गवर्नमेंट की तरफ से Vodafone Idea कंपनी के ऊपर प्रेशर ज़रूर क्रिएट किया जाएगा।
लेकिन अभी के टाइम के अंदर भारत के ऊपर डुओपोली ना होने देने के कारण से मेनली गवर्नमेंट थोड़ा चुप है। लेकिन 2026 financial year Vodafone Idea company के लिए काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल होने वाला है, क्योंकि तब तक अगर Vi कंपनी प्रॉफिट ना करते तो कंपनी का कंडीशन बिल्कुल ख़राब होने वाला है। आपको क्या लगता है, क्या Vi कंपनी सच में कम करेंगे? आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके बता सकते हैं। यही सारा अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में लाइक उनको दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye, take care. आपसे फिर मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।